हेलो दोस्तों वेलकम टू अनधर बीडू आज हम बात करेंगे हुंडई और सेडान गाड़ी के वाड़े में एक्स ऑफ्सनल टॉप मॉडल है जो आपके सामने देशनते हैं 2020 में लॉंच हुआ है इसका पेट्रोल डिजल्स एंजन में आती है और 6.40 से 10.50 लाख इसका प्राइस है आप देश सकते हैं सहंदार गाड़ एक प्रॉजेक्टर फाग लंप और लेड डी ल इसके फ्रंट में प्रॉवाइड किया गया दूनों साहल में यह हंड़ाई का लोगो और साथ में हमारा प्रोजेक्टरै लाम्प स्वेप ब्लैक जो है प्रोजेक्टरैड्लम कि इसका वेड्थ क्रुम फिंश है वाइपर और ये शार्क फिर अंटीना इसमें दिया गया है ये दिखे हमारा हाई लेक्ट्रिक अजेस्टेवल एलेक्ट्रिक फोल्डिंग मीरर बित टर्न इंडिकेटर ये पूरी गाड़ी की साइट प्रॉफाइल है जिसका लेंद है 3995 हाइट है 1520 वीड्थ है 1680 वीलबेस है 2450 सेम 15 इंच का डामन कट वीड्र धिसमें प्रोवाइट किया जाता है फ्रन में डिस ब्रेक और बैक में ड्रॉमट प्रेक के साथ गाड़ी आती है अब इसमें हम बात करेंगे इसके कलर के बारे में गाड़ी के कौनकों से कलर है टर्बू ब्लै ग्रे कलर वाइट कलर ब्लू सिल्वर रेड और ब्राउन कलर दो हम गाड़ी अभी देख रहे हैं आपके सामने जो यह ब्राउन कलर की गाड़ी ह है इस च्रॉंग बॉड़ी इसका जहान से अप देख सकते हैं कि बीच में जो क्रूम फी गारनी से Soc को और इन्हांस करता है और दोनों light को एड करता है जोड़ता है दोनों light को बैक से यहां देख सकते हैं यह मारा रिफलेक्टर और एकजास्ट और टो हुक दिया गया है बीच में और आकी बेजिंग और हुंड़ी का लोगो बैक में प्रवाइड के जाता है यह जेड़ सेप में लेजी इन टेल लैम्प यह बैक कैमरा और सेंसर प्रवाइड के जाता है गाड़ी में यहां पर हाई माउंट स्टाप लैंप और गाड़ी साथ में डिफॉगर भी में दिया जाता है रियर डिफागर सेफटी की बात करते हैं तो दो वेयर बैग एबीस एबीडी सेंटर लॉकिंग सीट वेल रिमाइंडर दिस्पीट अलर्ड और चाइल लॉक और बहुत सारे सेफटी इस गाड़ी में प्रोवाइड कि जाते हैं तीन साल की वारंटी या एक करिस्त दिखती है यहां से पर गाड़े के लिए नथची और हाइट जो है वो भी रोट के लिए बहुत ही अच्छा हमार्य प्रेजर्ट करता है यहांसे देख सकते हैं गाड़ी पूरी अब चलते हैं हम इसके बूट के बारे में बूट देखेंगे बूट जो है 402 लिटर का इसका बूट इस्पेस है और टूल किट भी इसमें दिया गया है साथ में 14 इंज का स्टिल स्पेर विल प्रवाइड करता है कोई भी उपर से कवरिन नहीं किया गया है यह गाड़ी का की देख सकते हैं बहुत हिसानदार की है चलेंगे बैक पैसेंजर साइड में बैक डूर देखिए डूवल टोन में है है हैंडल जो इसमें कुरूम गार्षन है देखिए यहां पर स्पीकर और बॉटल होल्डर है और यह यहां से देख सकते हैं पीछे साइड का सीट जो है हाईट अध्येस्टेबल जो है हेड्रेश्ट है और इसमें आर्मरेश्ट भी गाड़ी में दिया गया है दो लोग आराम से बैठ सकते हैं और यहां पर दो कॉप होल्डर भी गाड़ी में प्रॉइट किया गया है डूवल टोन में है ग्रेव फाइबरिक सीठ है इसका अब पूरी गाड़ी दे सकते हैं प्लेन रूफ है यहाँ पर एस इवेंट्स और 12 बूट का सॉकिट प्रवाइड किया गया है यहाँ देख सकते हैं यह पूरा डैस्बूट बैक से ऐसे दिखता है ब्राउन कुलर विद हनी कॉम के साथ जो इसमें प्रवाइड करता है रीडिंग लैंप चलते हैं आगे ड्राइवर साइड डूर क्या क्या देता है ड्राइवर साइड डूर भी देख सकते हैं यहाँ पर डूल टोन में हैं ड्राइवर साइड डूर यहां बॉटल लोल्डर और दोर पर भी लॉक उनलॉक और वियम के कंट्रोल और लॉकिंग के कंट्रोल और विंडो पार विंडो का दिया गया शीट अजिस्टेवल के और टाइर माइनेटरिंट दिया गया है यह पूरा गाड़ी का व्यू देख सकते हैं क्या लाठीश पारशन सेम जो पीछे कजर है सेमा अगए भी उ Sans color में दिया गया है पुरा ग्रे कलर में फैबरीक शीट है यह स्टेरिंग एलेक्रिक श्टेरिंग ईते लिवर दिया गया है से फ्यूर ओपन के लिए फ्यूल टैंंक पेट्रोल इंजण ऋहीं प्योल फ्यूल किया जाएगाा और सानी तिस लिटर का इंजन इसमें प्रोवाइट किया जाता है यह पैडल तीनों पैडल दिया गया है कि यहां फ्यूज दिये गया है हेड़ लाइट एजस के लिए और पावर स्टार्ट इस्टाफ बटन दिया गया है कि नहीं देश सकते हैं कि मैनुवल जो है इसका दिया गया इसमें कि कफ होल्डर कि यह लेधर रैप जो है दिया गया इसका पाइफ स्ट्पीड मैनुवल गेर बॉक्स है पावर चार्जिंग है वाइरलेस यह यूस्बी दो यूस्बी प्रोएट कि गया है यह भी चार्जिंग प्रोएट किया गया साथ में आटोमेटिक एसी प्रोएट किया गाए गारी के साथ एसी बैंस और हैजाड लाइट का स्विच यह इट इंच कट्रच स्क्रीन इस फोमेट इंफो टेंडमेंट सिस्टम दिया गया है जिसमें एपल कार प्ले और एंड्रोइट के साथ आता है यह डैसबोर्ड है यहां देख सकते हैं छोटा सा स्पेस और नीचे जो है कोल्ड गलव बाक्स दिया गया है बैंटी मेरर यहां पर बैक मेरर डे नाइट रिडिंग लैंप संवाइजर ड्राइवर साइट और यह इसका हमारा स्टेरिंग एलेक्ट्रिक स्टेरिंग यह हेमारा वाइस कंट्रोल म्यूजिक कंट्रोल वॉलुम के लिए यहां पर दिया गया हुँ है हमारा कुरूज कंट्रोल दिया गया है इधर से लाइट और इधर से हम वाइपर को कंट्रोल कर सकते हैं यह हमारा आएप 5.2 इंच का डिजिटल इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर यहां पर देख सकते हैं इसमें सब कुछ सो करता है कितना सर्विस होना है कितनी गाड़ी चली है ट्रिप कितना हुआ है इसाफ सेट कर सकत करते हैं अलार्म विशो सीट वेल्ट अरार्म विशो करता है और हैंडब्रेक विशो करता है देशन ते टिल्ट स्टेरिंग के लिए दिया गया है आपर अब बोनेट ओपन करते हैं और देखते हैं इंजन इसका कैसा है इंजन की बात करेंगे तो 1200 सिसी का यह पेट्रोल इ नहीं है इंजन में रोड प्रेजन्स विगाड़ी का अच्छा है चलाने विगाड़ी कोई कैबिन में आवाज नहीं आती है थैंक्य दोस्तों वीडियो को लाइक किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना